जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे 18 जनवरी 2021 के most important day to day के करंट अफेयर, जो कि आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। Vijaypath Defence Education की तरफ से डेली आपको करंट अफेयर की वीडियो प्रोवाइड करवाई जाती है, सो आपने उसको ज़रूर देखना है और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स भी स्टार्ट हो चुका है, जो कि रहेगा एक साल के लिए और कवर करवाएगा आपके आने वाले सभी स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जामों को। आप अपनी तैयारी इसमें बिल्कुल बेसिक के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें आपको मिलेंगे online test series, special notes और books. So hundred percent sure success के लिए आप हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। सो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है वीडियो का, अमेरिका ने हाल ही में किस देश को आतंकवाद के एक प्रायोजक देश के रूप में नामित किया है? तो अमेरिका के द्वारा ऐसा कौन सा देश है जिसको आतंकवाद के एक प्रायोजक देश के रूप में नामित किया गया है? तो उस देश का नाम है क्यूबा। तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सेना दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो भारतीय सेना दिवस जो है, Army डे, वो मनाया जाता है पूरे भारतवर्ष में 15 जनवरी को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि हमारे जो भारतीय सेना के चीफ हैं उनका नेम क्या है। नेक्स्ट वन है, टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स के अनुसार 2020 में सबसे ज़्यादा ट्रैफिक वाला शहर में कौन सा रहा है? तो एक ट्रैफिक इंडेक्स है टॉम टॉम, उसके अनुसार जो दो का जो सबसे ज़्यादा ट्रैफिक वाला शहर रहा है वो है हमारा मॉस्को। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और पूरी दुनिया में जो सबसे ज़्यादा ट्रैफिक वाला शहर है वो है हमारा मॉस्को। नेक्स्ट वन है, गुजरात सरकार ने नई नीति को लागू करने के लिए घोषणा की है। तो कौन सी ऐसी नई नीति है जिस जो कि गुज, गुजरात सरकार द्वारा स्टार्ट की जाएगी? ऊर्जा नीति, औद्योगिक नीति, शिक्षा नीति या फिर पर्यटन नीति। तो गुजरात सरकार के द्वारा पर्यटन नीति जो है वो नई तरह से जो है वो लागू की जाएगी। नेक्स्ट वन है, भारत सरकार ने किस देश में मशीन मनीष चौहान को नया राजदूत नियुक्त किया है? तो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा मनीष चौहान को पुर्तगाल का जो है वो राजदूत नियुक्त किया गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ऐसे ही करंट के क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट वन है, फिंच रेटिंग्स ने अगले वित्त वर्ष 2021-22 में देश की आर्थिक वृद्धि दर में कितने प्रतिशत विस्तार का अनुमान जताया है? तो कितने प्रतिशत तक जो है वो आर्थिक वृद्धि में जो बढ़ोतरी है वो हो सकती है? तो वो है हमारी 11 परसेंटेज। 11 परसेंटेज की बढ़ोतरी जो है वो 2021-22 में देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट वन है, निम्न में से किस देश ने चीन के जिजियांग प्रांत में उत्पादित कपास और टमाटर के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो ऐसा कौन सा देश है जहाँ पर चीन के जी, चीन से जो उत्पादित कपास और टमाटर होता है उसके आयात पर आने जाने पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया है? तो उस देश का नाम है अमेरिका। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अमेरिका के नए निर्वाचित राष्ट्रपति चुने गए हैं जिनका नाम है जो बाइडेन। नेक्स्ट वन है, आरबीआई ने हाल ही में डिपॉजिट रेट के मानदंडों का उल्लंघन करने पर दिग्गज बैंक बैंक एजी पर कितने करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? तो हाल ही में आरबीआई के द्वारा एक जुर्माना लगाया गया है, जैसे कि जो डिपॉजिट रेट है अगर उनका उल्लंघन किया जाता है तो उन पे जुर्माना लगाया जाता है। तो टोटल दो करोड़ का जुर्माना जो है वो आरबीआई के द्वारा लगाया गया है। आरबीआई की बात करूँ तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इसका नेम होता है, हेड ऑफिस इसका मुंबई में है। और इसकी स्थापना की बात करें तो नाइनटीन थर्टी फोर में जो है वो इसकी स्थापना की गई थी और इसके वर्तमान के अध्यक्ष हैं शक्तिकांत दास। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आप हमें सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हैं। आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के साथ ज़रूर जुड़ें। इसमें आपको डे टू डे के करंट अफेयर, साथ में एच पी जी के के नोट्स और साथ में जॉब अलर्ट प्रोवाइड करवाया जाता है। सो वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा आपने शेयर करनी है। हमारा हिमाचल पुलिस का भी एडवांस बैच स्टार्ट हो चुका है जो कि आपको सक्सेस दिलाएगा 2021 में। सो जल्दी से जल्दी एडवांस बैच आप स्टार्ट कर सकते हैं एचपी पुलिस का Vijaypath Defence Education में। सो वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।